हेलो बच्चों, कैसे हो सब कोई? आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ एक प्यारी सी कहानी। इस कहानी में क्या होगा ये जानने के लिए आपको कुछ दिमाग लगाना पड़ेगा। देखिए, यहाँ जो आपको चित्र में दिख रहे हैं, इसमें क्या क्या दिख रहे हैं आपको? पौधा, कौआ, घड़ा, पत्थर के टुकड़े, बाढ़, पेड़, बंजर ज़मीन, कितने कुछ दिख रहे हैं। इसी को लेकर के कहानी बनाई गई है। आप दिमाग लगाइए कि इसमें कौआ क्या कर रहा है और वह घड़े के ऊपर क्यों बैठा है। दिमाग लगाए? आप दिमाग लगाइए, तब तक मैं आप लोगों को कहानी बताती हूँ। तो सुनिए। गर्मियों के दिन थे। एक कौआ बहुत प्यासा था, उसका गला सूख रहा था। हम लोगों को भी गर्मी के दिनों में बहुत गर्मी लगती है ना, उसी तरह कौए को भी बहुत गर्मी लगी, उसका गला सूख रहा था। तब वह इधर उधर उड़ता हुआ पानी की तलाश कर रहा था, पर उसे कहीं भी पानी नहीं दिखाई दिया। सभी जलाशय सूख गए थे। जलाशय का मतलब है जहाँ पर पानी जमा रहता है, जैसे कि तालाब, कोई गड्ढा या फिर जहाँ नदी बह रही हो, वो जगह को जलाशय कहते हैं। अंत में कौवे को एक मकान के पास एक घड़ा दिखाई दिया। एक घर के पास उसे घड़ा दिखाई दिया। वह घड़े के पास गया, नज़दीक गया। उसने उसमें झांक कर देखा, मतलब घड़े की तरफ मुंह करके उसने अंदर घुसा कर देखा तो घड़े में थोड़ा सा पानी था। क्या था? थोड़ा सा पानी था, पर उसकी चोंच पानी तक नहीं पहुंच सकती थी। उसकी छोटी चोंच घड़े के अंदर पानी तक नहीं पहुंच रही थी, तो वह कैसे पानी पीता?
तब वह क्या करता है? अचानक उसे एक उपाय सूझा। आप सोचिए कि उसे क्या उपाय सूझा होगा? पानी पीने के लिए कौन सा उपाय उसने सोचा? उसने सोचा, वह ज़मीन से एक एक कंकड़ उठाकर घड़े में डालने लगा। धीरे धीरे घड़े का पानी ऊपर आने लगा। अब कौवे की चोंच पानी के, पानी तक पहुँच सकती थी। कौवे ने जी भर कर पानी पिया और खुशी से कांव कांव करता हुआ उड़ गया। क्या हुआ कि जी भर के उसने पानी कैसे पिया, कैसे पता चला? जब वह कंकड़ उठाकर डालने लगा घड़ा में तो पानी घड़े के ऊपर, मतलब कंकड़ अंदर रह गया, पानी थोड़ा ऊपर आ गया। तब वह घड़े का पानी अच्छे से पी पाया। तो देखो बच्चों, कितनी कोशिश करने के बाद कौवे ने अपनी प्यास बुझाई। तो हमें इससे क्या शिक्षा मिली? हमें इससे यह शिक्षा मिली कि जहाँ चाह होती है, जहाँ हम चाहते हैं, वहाँ हमें रास्ता मिल जाता है। जहाँ चाह वहाँ राह। कुछ भी काम करने के लिए अगर हम चाहेंगे तो वहाँ रास्ता खुद ब खुद मिल जाता है। तो कैसी लगी बच्चों ये कहानी? अच्छी लगी तो ताली बजाएंगे। आज के लिए इतना ही। कल मैं एक नई कहानी लेकर आप लोगों के सामने आऊँगी। तब तक के लिए बाय बाय।